न्यू फोल्डर क्रिएट करना है, कंट्रोल शिफ्ट एन, ये न्यू फोल्डर क्रिएट हो गया। इसी तरह के नो keyboard shortcut और हैं, अगर आपको वो जानना है तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिए।
वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए।
हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राहुल, आप देख रहे हैं R P M tech tips. और दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास एक keyboard shortcut नौ और keyboard shortcut है और मैंने एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया है जिसकी मदद से आपको यहाँ पे दिखेगा कि मैं कौन सा की प्रेस कर रहा हूँ एक्चुअली में। तो आपको ये नहीं लगेगा कि तू कुछ और प्रेस कर रहा था और बताया तूने कुछ और। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैं कंट्रोल प्रेस कर रहा हूँ तो कंट्रोल we x सब आ रहा है, ये देखिए जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर। तो एग्जैक्टली मैं जो की प्रेस करूँगा वही यहाँ पर लिखा हुआ आएगा। तो मैं आपको जो शॉर्टकट बता रहा हूँ, keyboard shortcuts बता रहा हूँ, उन keyboard shortcuts से क्या होगा, आपकी लाइफ एकदम आसान हो जाएगी। यानी कि आप उनको यूज़ करेंगे डेली लाइफ में, अगर आप कंप्यूटर ज़्यादा यूज़ करते हैं तो तो वहाँ पे एकदम आसान हो जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने जो पहला शॉर्टकट बताया था आपको न्यू फोल्डर क्रिएट करना, उसमें आपको क्या करना पड़ता था, उसमें राइट क्लिक करो, फिर न्यू पे क्लिक करो, फिर फोल्डर पे क्लिक करो, तो जब तब जाके ये फोल्डर यहाँ पे आता था और फिर आप रीनेम करते थे। अब इसकी बजाय मैंने यहाँ पे आप एक आपको एक शॉर्टकट बताया है कंट्रोल शिफ्ट एंड एन, जैसे कि आप देख पा रहे हैं आपकी स्क्रीन पे। तो ये आप प्रेस करेंगे तो डायरेक्टली ये आ जाएगा और यहाँ पे आप नाम दे सकते हैं, जो भी आपको नाम देना है, एंटर कर दीजिए, फोल्डर तैयार है। तो ये एक शॉर्टकट हो गया। अब दूसरे शॉर्टकट की बात करूँ वो है कंट्रोल जेड, यानी कि कंट्रोल जेड का तो आपको पता होगा कि कंट्रोल जेड से क्या होता है। यानी कि फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे न्यू जो है फोल्डर बना लिया, जैसे कि ये न्यू फोल्डर बना लिया, ठीक है। अब इसको डिलीट करना है तो क्या करेंगे, इसको हमने सिंपली डिलीट कर दिया, ठीक है, ये डिलीट कर दिया। अब मान लो गलती से डिलीट हो गया तो आप क्या करते थे, कंट्रोल जेड करते थे, ठीक है, ये हो गया, वापस आ गया फोल्डर। अब मान लो आपको इसको डिलीट ही करना है तो आप या तो डिलीट प्रेस करोगे या फिर आप प्रेस कर सकते हो कंट्रोल वाई, तो तो भी ये डिलीट हो जाएगा। तो ये एक शॉर्टकट हो सकता है। तो कंट्रोल वाई से क्या होगा, कंट्रोल जेड से होता था अंडू, तो कंट्रोल वाई से होगा रीडू, यानी कि जो आपने अंडू किया है वो वापस से हो जाएगा। अगले शॉर्टकट के लिए आपको क्रोम में आना पड़ेगा। क्रोम का ये शॉर्टकट है, यानी कि बेसिकली मैं बात करूं तो गूगल में कोई भी आप इमेज सर्च करते हैं तो मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ G double O G L E Google image. तो आप कोई भी इमेजेस सर्च करते हैं कभी भी, फॉर एग्जांपल आपने गूगल में कोई भी इमेज सर्च करी तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे बहुत सारी इमेज आ रही है। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इमेज पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखता हूँ कौन सी इमेज हमको चाहिए। फॉर एग्जांपल ये वाली इमेज हमको चाहिए। तो नॉर्मली आपको ये इमेज चाहिए, आपको ये सेव करना है, तो आप कैसे करते थे, राइट क्लिक किया, फिर सेव इमेज पे क्लिक किया, एंड then फिर वो सेव होती थी। आपको फॉर एग्जांपल ये इसका शॉर्टकट बताता हूँ, डायरेक्टली इमेज डाउनलोड हो जाएगी। तो इसमें क्या करना है, इसमें आपको सिर्फ अल्ट प्रेस करना है और क्लिक करना है। जैसे आप ये करेंगे तो आपकी इमेज जो है वो सेव हो जाएगी डायरेक्टली आपके जहाँ पे डाउनलोड फोल्डर होगा वहाँ पर आपकी क्रोम में। तो अल्ट के साथ अगर आप क्लिक प्रेस करेंगे इस इमेज पे तो ये इमेज जो है वो सेव हो जाएगी। अगला शॉर्टकट बहुत ही यूज़फुल हो सकता है आपके लिए अगर आप चैटिंग वगैरह ज़्यादा करते हैं आपके कंप्यूटर में, या फिर कहीं भी आप ऐसा यूज़ करते हैं टाइपिंग वगैरह काम जहाँ पे आपको इमोजी का यूज़ करना पड़ता है, यानी कि आपको आ, कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं करना है बट फिर भी आपको इमोजी तो चाहिए। तो windows 10 है अगर आपके पास तो आप बिल्कुल से यूज़ कर सकते हैं इमोजी का। यहाँ पे इमोजी keyboard एक करके हम बोल सकते हैं उसको, तो वो बाय डिफ़ॉल्ट windows 10 के साथ आता है। तो उसके लिए आपको कौन सा शॉर्टकट की करना है, उसके साथ आपको करना है विंडोज़ की प्लस डॉट। जैसे कि आप देख पा रहे हैं आपकी स्क्रीन पे, तो डायरेक्टली आपका यहाँ पे इमोजी आ जाएगा। अब जो भी आपको यहाँ पे करना है वो आप ले सकते हैं इमोजी यहाँ से, और इसको वापस हटा सकते हैं और फिर से आप टाइपिंग कर सकते हैं। तो ये एक बेस्ट हो सकता है आपके लिए। आपको ध्यान रखना है keyboard shortcut, keyboard shortcut है इसका जो है विंडोज़ प्लस डॉट, यानी कि फुल स्टॉप जो होता है वो। तो ये आप करेंगे तो इमोजी keyboard ऑन हो जाएगा और ये कहीं पे भी वर्क करेगा, ज़रूरी नहीं नोटपैड, आप ब्राउज़र में चले जाएं या फिर कहीं पे भी आप कुछ भी टाइप कर रहे हैं, सभी जगह ये वर्क करेगा। अब नेक्स्ट शॉर्टकट की, की बात करूँ तो यहाँ पर अगेन एक और टाइपिंग वाला ही है। अगर आपको, आप ज़्यादातर टाइपिंग करते हैं, ज़्यादातर मेल वगैरह लिखते हैं, कुछ गलती हो भी जाती है हमसे बहुत बार, तो आप क्या करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक सेंटेंस लिख देता हूँ। तो जैसे कि आपने देखा यहाँ पे मैंने एक पूरा जो है यहाँ पर एक सेंटेंस लिख दिया। सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन जरूर मिल जाए। अब शॉर्टकट की बात करते हैं। फॉर एग्जांपल आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन की स्पेलिंग गलत लग रही है या फिर बेल आइकन की स्पेलिंग गलत लग रही है, तो आप क्या करते हैं कि माउस ले जाते हैं और यहाँ पर आप क्लिक करते हैं, then उसको बैक करते हैं। फॉर एग्जांपल आपको यही पूरी हटाना है तो आप क्या करते हैं, बैक स्पेस प्रेस करेंगे जैसे कि मैं कर रहा हूँ, तो एक एक वर्ड हटेगा। अब फॉर एग्जांपल आपको पूरे ही ये हटाना है, मतलब ये चाहिए ही नहीं आपको, सेंटेंस ही नहीं चाहिए, तो आप क्या करेंगे, तो यहाँ पे सिर्फ कंट्रोल प्रेस करना है आपको, कंट्रोल के साथ बैक स्पेस, तो एक एक वर्ड जैसे कि आप देख पा रहे हैं पूरा वर्ड ही हट रहा है। तो अगर पूरे वर्ड को डिलीट करना है ना कि एक लेटर को, यानी कि ये नॉर्मली हम बात करें तो यहाँ पर जो है हम बैक स्पेस प्रेस करते हैं तो एक एक लेटर डिलीट होता है, ठीक है। और फॉर एग्जांपल हमको पूरा एक एक वर्ड ही डिलीट करना है तो सिर्फ कंट्रोल के साथ बैक स्पेस करेंगे तो पूरा वर्ड डिलीट होता जाएगा। तो ये एक अच्छा शॉर्टकट हो सकता है आपके लिए। अब ये वाला शॉर्टकट आपके कब काम में आ सकता है, जब आप कुछ ऐसा काम कर रहे हो जो किसी दूसरे को नहीं दिखाना है आपको, या फिर कहीं पे ऑफिस वगैरह में आप दूसरी विंडोज़ भी खोल के बैठ जाते हैं, कुछ करने लगते हैं, या फिर फ्रेंड्स के साथ हों और उनको कुछ नहीं दिखाना है आपको, तो मिनिमाइज़ करना होता है आपको। तो आपको सारे विंडोज़ एक साथ मिनिमाइज़ कैसे कर सकते हैं, वो इसका शॉर्टकट होता है वो मैं बताता हूँ आपको। और वो शॉर्टकट है विंडोज़ के साथ एम प्रेस करेंगे आप। जैसे विंडोज़ के साथ एम प्रेस करेंगे तो सारे मिनिमाइज हो जाएंगे जो भी आपने ओपन किए होंगे वो, फिर चाहे आप कुछ भी ओपन करके रखा है आपने, सारे मिनिमाइज हो जाएंगे एक साथ। अगली शॉर्टकट की के लिए हमको फिर से क्रोम में आना है, क्योंकि हमें क्रोम वाली ही शॉर्टकट की बता रहा हूँ। फॉर एग्जांपल आपको यहाँ पे आप कुछ सर्च करते कर रहे थे गूगल में और आपने ये वाली टैब यहाँ पे क्लोज कर दी। अब गलती से आपने वो क्लोज कर दी, आपको फिर से उसको लाना है, यानी कि आपको उसको क्लोज नहीं करना है, फिर से उसको रीलोड करना है। तो एक तो तरीका होता है यहाँ पे राइट क्लिक करके री ओपन क्लोज टैब होता है, तो यहाँ पर वो अभी आ नहीं रहा है, एक और बार हम क्लिक करेंगे तो आ जाएगा, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। तो इसका शॉर्टकट क्या होता है कंट्रोल शिफ्ट टी, यहाँ पे लिखा हुआ है। तो कंट्रोल शिफ्ट टी प्रेस करेंगे तो वापस से वो जो है वो रीलोड हो जाएगा, तो वही पेज वापस से रीलोड हो जाएगा। तो इस तरह से ये आप यूज़ कर सकते हैं क्रोम के अंदर। अगली शॉर्टकट की के लिए आप जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने स्क्रीन पे आपको कुछ देखना है और वो बहुत ही छोटा दिख रहा है और मैन्युअली आप उसको स्क्रीन से कुछ जूम नहीं कर सकते, तो आपको पूरा आपकी जो विंडो है वो पूरी जूम करनी है, तो वो कैसे करेंगे? तो बहुत ही सिंपल तरीका है वो भी। आपको क्या करना है, विंडोज़ की का यूज़ करना है, विंडोज़ की प्लस प्लस का यूज़ करना है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये प्लस, ये प्लस का यूज़ कर रहा हूँ मैं यहाँ पर। जितना चाहे उतना आप यहाँ पर जूम कर सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं हम काफ़ी जूम हो गए। और फिर अगर आपको जूम आउट करना है तो माइनस कर दीजिए, तो ये माइनस करते जा रहा हूँ मैं, पाँच सौ परसेंट अभी भी हम जूम जूम है यहाँ पर, तो मैं माइनस करता हूँ, ये हंड्रेड परसेंट हो गया। तो ये मैग्नीफायर है यहाँ पर, एक तरह से मैग्नीफायर ओपन हो जाता है जो विंडोज़ की है उसके साथ प्लस या माइनस आप प्रेस करेंगे तो तो ये काफ़ी यूज़फुल हो सकता है आपके लिए। फॉर एग्जांपल आपने बहुत सारी विंडोज़ ओपन करी हुई है और आपको my computer में जाना है, बेसिकली मैं बोलूँ तो एक्सप्लोरर ओपन करना है, तो उसके लिए आप क्या करते हैं, फिर यहाँ पे सर्च करते हैं या फिर ढूंढते हैं कि कहाँ गया यहाँ पे जाके कि this P C या फिर my computer कहाँ गया। तो ये सब करने की आपको ज़रूरत नहीं है। उसके लिए भी एक शॉर्टकट की है जो कि है विंडोज़ के साथ ई। तो जैसे आप विंडोज़ के साथ ई प्रेस करेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, तो एक्सप्लोरर ओपन हो जाएगा। ई का मतलब एक्सप्लोरर होता है, यहाँ पे जो हम यूज़ करते हैं ये एक्सप्लोरर ही एक्सप्लोरर ही है, तो ये एक्सप्लोरर ओपन हो जाएगा। फिर आप चाहे यहाँ पे ड्राइव में जो भी है आप जा सकते हैं, तो ये my computer ही होता है, तो इसमें आप जा सकते हैं। तो आपको की याद रखना है, जो विंडोज़ की है उसके साथ ई, तो ये एक और ओपन हो जाएगा। जितने चाहे आप उतने ओपन कर सकते हैं यहाँ से। तो ये इस तरह से आप ओपन कर सकते हैं। तो ये एक इसकी शॉर्टकट की हो गई this P C की, या फिर मैं बात करूँ my computer की। और लास्ट जो एक फाइनल शॉर्टकट की है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो सकती है आपके लिए, अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं आपके पीसी में, पीसी से स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं किसी चीज़ का। फॉर एग्जांपल इसी इमेज का हम ले लेते हैं, तो आपको करना क्या है, उसके लिए भी एक शॉर्टकट की है जो कि है विंडोज़ शिफ्ट और एस। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं विंडोज़ शिफ्ट एस प्रेस किया मैंने, विंडोज़ के साथ शिफ्ट प्लस एस, तो ये हमारे पास आ गया। यहाँ से आपको जो जितना स्क्रीनशॉट लेना है, जिस चीज़ का लेना है, वो आप रेक्टेंगल से सिलेक्ट करिए और जैसे आप सिलेक्ट करेंगे इधर आ जाएगा, यहाँ पर इस पर आप क्लिक करेंगे और ये स्नैपिंग टूल जो है यहाँ पर आ जाएगा। अब आपको इसमें कुछ करेक्शन करना है तो इसके थ्रू, या हाईलाइट करना है कुछ तो इसके थ्रू आप कर सकते हैं। रबर वगैरह बहुत सारी टूल्स मिलती है आपको कुछ हटाना है तो तो वो भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद इसको डायरेक्टली यहाँ पे जाके इसको सेव कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा तरीका हो सकता है स्क्रीनशॉट लेने का विंडोज़ के अंदर। तो ये सारी शॉर्टकट की मैं बता चुका हूँ आपको। अगर आपको इनमें से कोई भी शॉर्टकट की अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ में। अगर आपका फिर भी कोई डाउट आता है इस वीडियो को लेके, कोई भी कंफ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं, मैं आपको ज़रूर से हेल्प करने की कोशिश करूंगा। That's all for this time, thanks for watching.